देखो जब भी कोई एक कांपनी अपनी ओनर्शिप को स्मॉल स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है तो उसे हम शेयर्स कहते हैं एक स्मॉल पार्ट एक शेयर होता है ठीक है तो मुदोने इधर शिफ्ट हो जाओ ताकि मुझे तुमाहे फेसेस में सब आए कि घंच्ट तो शेयर्स हमारे पास एक होते हैं इकोटी शेयर्स पूल होते हैं है है जबकिकन के पास दो प्रेफ्रेशियुल राई एक तो उनके पास यह है जब कंपनी को प्रॉफिट होता है तो प्रिफ्रेंट योडर्स का दिविडेंट पहले पे करते हैं उसके बाद एक्विटी को देते हैं ऐसे ही री पेइमेंट तो है और वाइंडेगा जब में कंपनी वाइंड़ होती है तो वाइंड़ पे समय जब प्रिपेइमेंट करते हैं तो हमेशा प्रिफ्रेंश वालों को पहले गठते हैं इक्विटी वाले को बात प्रिफ्रेंश वालों को एक mixer in-na है कि कितना दस परसेंट न जो तो भी एक fixed rate of dividend मिलता है, equity में ऐसा कुछ नहीं होता, उसमें जितना shares है, जितना profits है, रियर टाइम पर देखती है, और पर annual journal meeting में, यह decide होता है, कि आके तुमें कितना dividend देना है, ठीक है, तो equity dividend कभी भी fixed नहीं होता, preferred share capital हमारे पास, एक होती है cumulative, preference shares, एक होते हैं non cumulative, cumulative preference shares वो होते हैं, जिन पर dividend accumulate होता रहता है, तीन साल तग ऐसा कर सकते हैं, मतलब अगर पहले साल company को profits नहीं हुए, तो company अगले साल जब profits हों गए तो पिछले साल कभी और इस साल कभी और इस साल कभी dividend दे देती, ठीक है, non cumulative में अगर इस साल profits नहीं हुए और dividend नहीं दिये, तो company dividend नहीं देगी, ठीक है, profit, क्योंकि dividend सरफ तभी दिया जाता है जब profit होता है, अगर profit नहीं हो तो dividend नहीं दिया जाएगा, तो इसी लिए जो cumulative preference shares का dividend है, वो as a contingent liability balance sheet में show करते हैं, क्योंकि contingent liability क्या होती है, which arises on occurrence of any event, वो contingent liability है, ठीक है, तो हमारे पास equity और preference shares दो है, हमारी syllabus में theory part इसका बहुत कम है, आपकी जो book 2 है, company accounts वो 24 marks है, ठीक है, 24 में से ऐसा कुछ fix नहीं है, कि debentures कितने का है, यह shares कितने का है, लेकिन यह पक्की बात है, कि एक 6 number का question, जिसमें की option भी आती है, यह shares में से आता है, ठीक है ना, एक 4 number का question, जो कि balance sheet का होता है, वो इसी में से आता है, और कम से कम एक या दो MCQ, यह तो confirm दी है, 10 number, ऐसे ही यह तो shares का हो गया, अगर हम debentures की बात करें, तो debentures वैसे भी एक 6 mark का cumples है जिसमें कोई option नहीं होती है, इसमें option shares के option shares के साथ ही होती है, तो हमारे पास यह 6 number हो गया, यानि कि 16 marks, यह तो confirm दी हो गया, 24 में से, अब बच्चा 8 number, 8 number में से एक 4 number का correction और MCQ आते हैं 4, इसके कोई guarantee नहीं है, कि वह यहां से आएगा या यहां से आएगा, but most of the time मान के चलो कि shares में से ही जादा आता है क्योंकि debentures में बहुत कुछ देनी को है नहीं, but ऐसा कोई rule नहीं है कि कितनी का आएगा, ठीक है, but shares जादा बड़ा chapter है, shares will take time, तो आप एधान रखो, मैं हर class में जो यह बात बोलती हूं, हर chapter के starting में यह बात बोलती हूं, यही बात आज फिर से बोलूंगी एक बार और, कि अगर आपने classes miss की, तो आपका नुकसान है, क्योंकि एक class miss करने का मतलब है, कि आपका पूरा chapter का खराब हो जाएगा concepts, और इस chapter में यह भी नहीं कर सकते कि इतना सा concept करो, और questions कर लो, इतना सा concept करो, questions कर लो, यह chapter में लगा तार concepts होंगे, उसके बाद हम questions कर पाएंगे, ठीक है, और यह चीज़ का भी experience अब तक करके देख चुके हो, कि कितना भी कर लो, जो हमको class में आके पढ़ने में समझ में आता है, वो चीज़े online में या recordings में नहीं हो सकती है, ठीक है, जब हम types of shared capital की बात करते हैं, तो यह हम अब पास online types हैं, इसमें authorized capital क्या है, authorized capital is also called registered or nominal capital, registered or nominal capital का मतलब क्या हुआ, कि जब भी at the time of incorporation, incorporation मतलब जब company incorporate होती है, जब company बनती है, तो उसमें एक document होता है, Memorandum of Association, Memorandum of Association पूरे external working profile बताता है, कि एक organization का overall external affairs कैसे रहे हुए, मतलब इसमें एक हमारे पास जो हमारे काम का है, वो होता है capital clause, Memorandum of Association में एक name clause होता है, object clause होता है, ऐसे ही करके एक capital clause होता है, Capital clause में यह mention होता है, कि maximum capital that can be issued by company in its lifetime, कि पूरे life में जो उसकी company का पूरा life span होगा, उस पूरे life span में company total कितनी capital raise कर सकती है, वो mention होता है, ऐसा नहीं है कि यह कभी altered नहीं कर सकते हैं, हो सकता है, आज मेरी सोच वहां तक जाए ना, मेरी company बहुत ज़ल्दी grow कर जाए, फिर मुझे लगे ओहु, यह तुम मैंने कम capital कर दी, तो हम उसका altered नहीं कर सकते हैं, जितने में clause होता हो सकते हैं, अब मालो हमें कहते हैं कि company ने 10 lakh shares, equity shares, बताना पढ़ता है कि equity preference, equity shares, add the rate of 10 per share, add the rate of rupees 10 per share, यह authorized के लिए, मतलब इतने से company ने अपने को register करा दिया, कि during lifetime हम इतने shares issue करेंगे, कितने करेंगे, 10 lakh shares, equity shares issue करेंगे, एक share का price 10 रुपे होगा, तो जो 10 रुपे हैं, इसे हम कहते हैं face value, या nominal value, face value या nominal value, ठीक हैं, तो यह language आपको याद दीरे दीरे practice से आ जाएगी, अगर face value of a share, nominal value of a share, वो 10 रुपे है, फिर issued capital होती है, part of authorized capital, for which applications are invited from public, जरुबर सुनरा है कि सारे के सारे पैसे company एक साथ मंगा लेगी, हो सकता है company को भी सारे के जबरती नहीं हो, company ने सिरफ इसमें से 10,000 shares, anti rate of rupees 10 each, इतने ही public से मंगाए, इसके आगे के मंगाए ही नहीं, तो it's okay, यह issued capital हो गई, तो यह authorized capital का part हुई, लेकिन इतने ही shares उन्होंने मंगाए है, prospectus issue करती है company, और company जब prospectus issue करती है, तो उसके through ही shares की applications आती है, ठीक है, prospectus issue करने का मतलब यह है कि company उसने shares के लिए applications मंगवा रही है, ठीक है, subscribed, applications या number of shares, for which applications applied by public, अब हो सकता है हमने तो 10,000 shares के लिए application मंगाई है, public 10,000 shares के application के बद्दे में 10,000 shares apply करती है, जादा करती है, यानि कि for which public subscribe for, पॉब्लिक ने कितने के लिए subscribe किया है, कम भी हो सकते हैं, जादा भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, यानि कि हम ही कह सकते हैं, कि issued capital अगर subscribe capital के बराबर है, तब तो कोई problem ही नहीं है, लेकिन अगर issued capital जादा है subscribe capital से, हमने मंगाए जादा और आए कम, तो इसे हम कहेंगे, under subscription, लेकिन अगर issued capital कम है subscribe capital से, यानि कि लोगों ने apply जादा किया है, और issued कम हैं, तो उसे हम कहेंगे, over subscription, अब ऐसा भी को जरूरी नहीं है कि 10 रुपे एक साथ मंगा ले, यह भी हो सकता है कि 10 रुपीस वह अलग-अलग टुकडों में मंगाए, जैसे कि हमें कहा सकते हैं कि जब company apply कर रहे हैं, वह कहा दें कि रुपीस 4 पर शेयर और balance in two calls, यानि कि हम एक first call भी ले सकते हैं, second call भी ले सकते हैं, यहां में रूल यह हो जाता है कि जो हमारा company's act है, 2013 वह यह कहता है कि 25% of face value हमें एक बार में मंगाना जरूरी है, जब कि से भी यह कहता है कि 5% of issued price मंगाना जरूरी है, 5% of issued price, अब issued price और face value में क्या difference है, कि हमारे जो shares है, वो at par भी issue हो सकते हैं, यानि कि face value पे और at in-up भी हो सकते हैं, more than face value, face value दोस रुपे कि हैं, हम वो यह share पचास रुपे का भी issue कर सकते हैं, तो premium भी हो सकते हैं, लेकिन premium money जो extra आ रही है, 40 rupees उसको utilize करने के specific utilization के items हैं, जहां पर आप उन्हें utilize कर सकते हैं, तो वो हम भी बार में cover करेंगे, फिलहाल यह मतलब हुआ कि 5% of issued price, पचास रुपे issued price होगा, लेकिन face value 10 rupees ही होगा, ठीक है? तो called up मतलब part of subscribe, which is called up from public, which is called up मतलब अगर यह called up होगी और अगर जितनी actually receive होई है वो paid up है, मानलब कोई Mr. A है, उसके पास 100 shares है और उन्होंने allotment नहीं पी, did not pay allotment, उन्होंने allotment मनी पेने की तो paid up कितनी होगी? 70,000 में से 100 into 4, 400, 69, 600, तो paid up जितनी actually में receive हुई है और called up जितनी call की है, तो यह हमारे पास अलग अलग ताइप ओ शियर प्रापिटर है, ठीक है? समझे? इसको एक बार note down कर लो, फिर से समझ लो, कभी कोई दिक्कत आती है तो पहले इतना portion clear होना बहुत जरूरी है, क्योंकि यह portion अगर clear नहीं होगा तो आगे numerical में दिक्कत आ सकती है, तो पहले इतना portion clear होना जरूरी है, तो यह सारा का सारा note down कर लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे, और कोई दिक्कत आते बताते हैं, अब देखो, अब हम करेंगे accounting treatment, इस accounting treatment हुए, हमने एक example एजून कि 10,000 शेर हैं, 10 रुपे का एक शेर है, हम application के समय मदा रहें, अब प्रोसेस क्या होता है, सबसे पहले applications आती है, जब prospectus issue होता है, तो सबसे पहले applications आती है, तो हमारी first entry क्या होती है, bank account debited to equity share application account, इस तरह से आप पूरा लिखते हो, पूरे 10,000 into 3, 30,000, अब इस application मनी को हमें transfer करना है capital में, जितने भी ये share application, share allotment, share capital, share first call, ये सब accounts हमारे personal nature account है, ठीक है, share application represents many applicants at a time, हमारे साथ एक अलब से register बिंगने होता है, जिसमें सारे applicants के नाम होते हैं, ठीक है, लेकिन ये एक ऐसा है जिसमें हमें सारे applicants के एक साथ बिग्या represent करते, तो this is representative personal nature account, ठीक है, तो हमने कहा bank account debit to equity share application 30,000, फिर इस मनी को equity share application account debit, जितने से हमने यहां credit किया उतने से ही debit कर दिया, तो equity share capital account, ठीक है, equity share application को हमने capital में transfer कर दिया, अब, अब company के बारी है, अभी तो लोगों ने apply किया, अब company के बारी है, company ने confirmation दी कि हम shares allot कर रहे हैं, अब company को पता है कि हमें कितने पैसे मंगाने हैं, तो, equity share allotment account, अगर यहां पे preference होता हम तो हम preference लिख देते, अगर question में लिखा होता है कि में preference shares के लिए accounting कर रहे हैं, तो बस equity के लिखेंगे preference आता, अगर कुछ भी नहीं लिखा, equity preference, तो हम कुछ नहीं लिखेंगे simple share capital, share allotment, ऐसे लिखेंगे, चाता सारा का सारा ultimately capital में है, रेको, जो application में थी वो भी capital में गई, फिर allotment हम due करेंगे, 40,000 रुपेस की वो भी capital में गई, तो यह entry हमने क्यों की थी, यह हमने की for receiving application money, फिर यह entry हमने की for transferring application money, फिर हमने किया for becoming allotment money due, और due करने के बाद next entry हमारी होगी for receiving allotment money, allotment money को receive करने के entry, तो इसमें क्या होगा, bank account debited, तो यहां पे भी equity आएगा, equity share capital, bank account debited to equity share allotment, कितना हो गया यह, 40,000, और 50,000, हो गया allotment तक का काम, अब next entry, for becoming, first call money due, first call money due करने के entry क्या होगी, due, equity share first call money, first call account debit to equity share debt, equity share first call account debited to equity share capital, कितना रुपेश की, 2 रुपेश की थी, 200,000, और 50,000, यहोगी, टीक है, समझ में आया, अब ऐसे ही आगे करेंगे, you know term कर लो, फिर आगे की भी करवा रेते हो, कि, first call money को receive करना, second call, जो भी last call होती है, उसके आगे final word लिकना जरूरी है, अगर वो first call ही last call करने है, मतलब second call करी नहीं दे, सरफ एक ही call तो first and final call, ठीक है, तो जो भी last call है, उसको हमें final word लिकना जरूरी है, got it? अचला, पोर्टवरी ऐसे आएगे, पीटा, allotment money due कर दी, share allotment to share capital, फिर अब यह पैसा receipt भी तो करेंगे, तो देखो allotment को यह debit किया था, यह debit कर दिया, अब bank में पैसा आ रहा है, तो debit work comes in, तो bank to equity share allotment, fifth में फिर हमने money due की, जैसे allotment money due की थी, वैसी first call money due की, equity share first call account debit, कितने से होगा, 10,000 shares पे दो रुपे के साब से, two equity share capital, सब कुछ capital में जाएगा देखो, यह application गई capital में, allotment गई capital में, first call गई capital में, जाएगा सब गुंफिर के capital में, capital ही तो raise कर रहा है न हम, बच से bank, फिर bank जाएगा, फिर next entry आती है, अभी हमने first call money due की थी, अब हम करेंगे for receiving first call money, तो bank account debited, to equity share, first call account, कितने से हो जाएगा, 20,000 share से, ठीक है न, फिर for becoming second and final call, यह पूरा बड़ा इतना जरूरी ही है, तो हम करेंगे equity share, second and final call, अब काम हम debited, तो equity share, क्या बड़ा, यह पूरे 10,000 share, एक रुपे के final call दी न, यह पूरे 10,000 share से आ गया, आप, receive करेंगे, for receiving, meaning, equity, certain and final call, 10,000 share, ठीक है, अकर इसे क्योफ्चन में, एक variation ले ले हम, इसे क्योफ्चन में, एक variation यह ले ले, कि application money, applications, receive, for 12,000 shares, company decides, to refund, access applications, company ने यह सोचा, कि हम extra applications, refund कर देंगे, वापिस कर देंगे, तो क्या changes आएंगे, जो तुमारी पहली entry है, bank account debited, यह वे short form अभी लिख रही हूं, लेकिन बिल्कुल ध्यान रखना, प्रैक्टिस में चाहे लिख लो, लेकिन कभी भी, test में, exam में यह short forms नहीं लिखने, इस बात का हमीशा ध्यान दाए, प्रैक्टिस में चाहे मत लिखो, और भी अच्छा रहेगा, लिखने की speed बढ़ेगी, बट चलो, जब 100 questions करने होते हैं, तो ऐसा हो जाता है कि, हां लिखी जाती है, then it's okay, ठीक है लिखके, कभी भी test में नहीं लिखना, अब यहां पे अपे applications आई, 12,000 shares पर 3 रुपे, 36,000, जो second entry होगी, वो equity share application, debited, two equity share capital, और two bank, equity share capital में उतना amount आएगा, जितना की required है, जबकि इसमें वो amount आएगा, कि जितना हमने refund कर दिया, यानि कि, यहां तो पूरा credit 6 आया, जितने से capital हमने credit की, उतना ही आया, equity share capital में कितना आया, जितना required था, required कितना है, 10,000 shares पे, तो 10,000 shares, into three, आया, एसा है ना, दिमाग को इस चीज में लगा लो, कि जैसे मैं मुरू वैसी हम लिखें, या दिमाग को इस चीज में लगा लो, कि पहले समझ लो फिर लिखें, इस चीज को मैं बार बार तो क्या ही समझाओंगे, हम पट से हाथ चले, तो दिमाग के कब इधर खूम रियो और कब इधर खूम रियो, इस चीज को संझाटे वे आदा साल तो निखल चुका है, फिर भी समझ में नी आ रिया है, हो है, हो नी, लाइक कि हां दो चीज़े एक साथ कंटीनू कर सकें, तो भाई करते हो, दढ़ने की के बादे खुल के लिखो, जब बाग के सब लिख रहे होंगे तो खाली बैठे रहना, तो जाद अच्छा रहेगा खाली बैठ के सब की शक्रे देखना, लिख लो, मुझे ऐसा नहीं कि मुझे पता चलते हैं, बस मैं इग्नोर करती हूं, ना ब तो टोटल 36 में से जितनी रिक्वाइड है, वो कैपिडल में डाल दी, और जितनी रीफंट कर रहे हैं, वो बैंक कित्रू बादे से बादे से, लेकिन माइनस करके निकालने से अच्छा है, आप कैल्कुलेट करो, बाइचन्स अभी तो स्टार्टिंग है, आगे चलके और होती रहेंगी, तो आपको अपने मिस्टेक पता लग जाते है, इसलिए हमेशा काल्पूरेट करो, और यह जो फिगर से हैं, यह पैंसल से लिख सबते हो, इस अलाओ, ठीक है, आपको कर्मीनेंट रहेगा कि आप इसे पैंसल से लिख लोगे तो, इरेस नहीं भी कर पाए, तो भी चल रहेगा, कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है, तो इस तरह से अगर हमारा, आगे का question, allotment due करना, allotment receive करना, first call due करना, receive करना, second call due करना, receive करना, as it is, चलेगा, यह 12,000 shares के यही पे काम खत्म हो गया जोटी, हमने दूख आउसे में इसलिए, क्योंकि 12,000 shares के लिए application में उसमें से हमें 10 चाहिए थी, तो 2000 एक्स्ट्रा आगई ना, तो एक्स्ट्रा ही वोगने refund करती, क्यों क्या, चलो, एक पर वापे करना, तो क्या रहा है, 12,000 shares के application है, हमें चाहिए तो सिर्फ 10,000 की है, तो हमने first entry उतने से की, जितना हमें amount received हुआ है, हमें received कितना हुआ हुआ 12,000, 12,000, 36,000 हो गया, जबकि इस मिसमें चाहिए कितना था, 10,000 shares पे, तो हमने payment आ लिया, अब जो बाकी बज्जा 2000 shares, वो हमने वापिस करती है, हमें चाहिए हैंगी, अब देखो, equation यह है, कि 20,000 shares के लिए application नंगाई, एक share 10 रुपे की face value है, लेकिन उस पे 25 रुपीस का premium है, ठीक है? एप्लिकेशन पे 5 रुपीस मन गाए, इंक्लूदिंग 3 रुपीस premium, यानि कि 3 रुपे का premium है, एप्लिकेशन पे हुआ, 2 प्लस 3, 2 रुपे face value का portion होगे, 3 रुपेस का premium होगे, एलॉट्मेंट 20 रुपे की है, इंक्लूदिंग 15 रुपीस premium, इसका मतलब 5 रुपीस face value का share और पंदम से premium होगे, call money पे लिखा है balance, balance का मतलब क्या हुआ, कि 10 रुपे में से 2 रुपे और 5 रुपे, 7 रुपे तो यहां मंगा लिए, बचे कितने, 3 रुपे, face value के 3 रुपे बचे न, 10 रुपे में से 2 रुपे एप्लिकेशन के, और 3 रुपे, 5 रुपे allotment पे मंगा लिए, तो 3 रुपे यहां बचे, premium money का अगर देखे तो 25 के premium रुपा, 3 रुपे यहां मंगा है, 15 रुपे यहां मंगा है, 18 रुपे मंगा लिए, तो यहां गया, ठीक है, अब देखो, तुम्हारा 10 रुपे की face value थी, इस 5 में से 3 रुपे premium रिए, तो यहां मंगा है, 2 रुपे face value होगी 3 रुपे, allotment 20 रुपे की थी, 15 रुपे यहां मतला 5 रुपे face value होगी 15 रुपे अब बैलेंस कितना बचा, 10 में से 2 रुपे यहां गया, 5 रुपे, 7 रुपे, बचा 3 रुपे, 25 रुपे यहां गया, 15 यहां मतला 5 रुपे, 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 यहां अब जब भी premium की entry होती है तो यह नान के चलो कि security premium share capital के साथ साथ ही चलता है security premium account always shown with capital account यह ध्यान लखो अब हमने first entry की bank account debit to share application हमें यहां पर कुछ भी नहीं बोला कि equity है यह purchase है तो हमने share application लिख दिया कितने रुपीज हमें आए बीस हजार शेयर पे पांच रुपे आए एक लाग हो गया बीस हजार रुपे पे पांच रुपे आए ठीक है पोटल नहीं मनी आया न अब जब second entry करेंगे तो share application account debited जितना हमने यहां credit किया उतना है debit कर दिया जितना है credit कर दिया तो share capital to security premium तो रुपे याने कि 40,000 share capital में और तीन रुपे याने कि तो हमने divide कर दिया कि जो में एक लाग रुपे मिले हैं उसमें से 60,000 हमारा share capital में गया और 40,000 हमारा share capital में गया और बचा हुआ अब हम जब allotment money due करेंगे तो आम क्या मुद से पोछ लो मैं बता रहे हैं कि रिवाएट उनी सर्फ 20,000 हमारा पर लिखा नहीं कि application कम जादा कितनी है तो हमने 20,000 हमें तो बोला ही नहीं कि application कम आई है या जादा आई है अभी तो यह बात कहानी नहीं चली ना इसलिए है अब share allotment account debit 2 share capital 2 secure lease premium कितने रुपे 20 रुपे हमें पूरे 20 रुपे चाहिए यानि कि 4,000 रुपे चाहिए और इस 4,000 रुपे कैसे मिलेंगे 15 रुपे premium और फांच रुपे capital तो फांच रुपे capital मतलब 1 रुप और यतीन रुप यह total allotment money है उसको हमने divide कर दिया कितनी हमारा capital का portion है कितना हमारा premium का portion है तो हमने कहा capital में जाएगा 5 रुपे और premium में जाएगा 15 रुपे अब जब हम receive करेंगे तो शेयर रुपमेंट पूरे पैसे आगए चाहड़ना बोरे के पूरे पैसे आगए चाहड़ना ठीक है फिर शेयर फर्स्ट क्योंकि हमें तो कुछ बताया है कि इसके बाद कोई call है और पूरा balance यह मंगा लिया इससे बता लग रहा है कि यही call जो फर्स्ट कॉल है यही हमारे यह फाइनल कॉल है तो हम क्या गरेंगे फूरे दस रुपे हो गए नहीं तो दस रुपे के इसाब से दोला टू सॉरी शेयर कैपिटल टू सिक्योरिटी स्प्रीम तो हमने क्या एंट्री की शेयर कैपिटल में तीन रुपे के इसाब से साथ हजार और इसमें साथ रुपे के हसाब से तो अब बैंक यह फाइनल कॉल यह आगया दोला तो बैंक अकाउंट डैबिट तो शेयर फर्स और फाइनल कॉल हमने यहां पर ड्यू किया और यहां पर रसीव किया है ना तो जितना ड्यू था उतना हमें रसीव हो गया अभी यहां पर ऐसी कोई बात ने चली है कि किसी ने पर नहीं किया अप्लिकेशन का माई जाद आई अभी जो तुम्हारे समझने वाली है वो यह चीज है कि प्रीमियम मनी हमेशा कैपिटल के साथ ही आएगी जब हमने यहां पर किया तो कैपिटल और प्रीमियम एक साथ आएगी जब हमने यहां किया तो कैपिटल और प्रीमियम एक साथ आएगी और यह भी कोई जरूरी नह हमेशा सब के साथ ही हो वो सकते है प्रीमम मनी सिर्फ अलॉट्मेंट के साथ ही हो वो सकते है प्रीमम मनी सिर्फ अप्लिकेशन के साथ ही हो कॉल के साथ ही हो तो आपको केस्टिन ने मेंशन होता है कि प्रीमम मनी किसके साथ है ऐसा कभी नहीं होगा ऐसे कोई confusion कभी create नहीं की जाएगी कि premium money किसके साथ है यह confusion कभी create नहीं की जाएगी आप लगों ठीक है थैंक यू और good luck to all of you share, subscribe the channel and press the notification button notification button को press करना तूँ जरूरी होता है इसलिए जरूरी होता है क्योंकि फिर मैं जो आगे videos डालू में काफ़ बस notification आ जाएगा ठीक है ना और subscribe करना भी इसलिए जरूरी होता है कि subscribe करोगे तभी तो मुझे भी तो motivation चाहिए ना कि भाई मेरे subscribers बढ़ रहे हैं sense of accomplishment तो मुझे भी चाहिए ना कि मेरे subscribers बढ़ रहे हैं तो अगर तुम वीडियो देखोगे like ने करोगे comment ने करोगे तो मेरे को motivation कैसे मिलेका और मुझे नी मिलेका तुम्हें तुम्हें कैसे दूंगी है ना तो इसलिए comment भी करो like भी करो subscribe भी करो share भी करो ठीक है और notification वाले bell button भी प्रेस कर थैंक यू झाले ना तो